हेलो फ्रेंड, तो कैसे हो आप सभी, स्वागत करते हैं आप सभी कई Yuvashakti GK Quiz में। तो फ्रेंड देखिए, बिहार D.El.Ed entrance exam 6 जून का दोनों शिफ्ट का एग्जाम खत्म हो चुका है और आज के इस वीडियो में हम सभी दोनों शिफ्ट का पेपर को देखने वाले हैं कि किस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया है, किस सब्जेक्ट का ज़्यादा वेटेज है। कुछ क्वेश्चन भी बच्चे के द्वारा भेजा गया है वो भी आपको दिखाने वाले हैं ताकि आपको ये पता चल पाए कि किस टाइप से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, किस प्रकार का क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल रहा है पेपर में। उसी हिसाब से आप तैयारी कर लीजिएगा अगर आपका अगले दिन एग्जाम होने वाला है। तो जिसका भी अगले दिन एग्जाम है वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा ताकि आपको एक आइडिया लग जाए। यहाँ पे देखिएगा, तो अगर क्वेश्चन देखिएगा तो क्वेश्चन एक पूछ लिया गया था प्रतिकूल में कौन सा समास है। तो देखिए प्रतिकूल में जो समास है इसमें अव्ययी भाव समास है। किस शिफ्ट में पूछा गया ये कंफर्म नहीं है, पर यह क्वेश्चन आपका पूछा गया था प्रतिकूल में कौन सा समास है। तो ये प्रति जो देख रही है क्या है आपका उपसर्ग है, ध्यान रखिएगा। और उपसर्ग जहां लगा रहे वहां पर कौन सा समास होता है, अव्ययी भाव समास होता है। अव्ययी भाव समास में क्या होता है, प्रथम पद प्रधान होता है, और तत्पुरुष समास में क्या होता है, उसमें अंतिम पद प्रधान होता है, ध्यान रखिएगा। हालांकि इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन भी आपको कवर करवाएंगे अभी। उसके बाद देखिए माध्य 24 बहुलक 12 और माध्य इसका सॉरी माध्यक निकालने के लिए बोला गया था, यानी कि माध्य माध्यक और बहुलक से आपका क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो इसे आप जरूर कवर कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए नंबर सीरीज से क्वेश्चन आपका पूछा जा रहा है कि इसमें रीजनिंग में नंबर सीरीज और सीटिंग एग्रीमेंट ये दोनों का वेटेज अच्छा खासा है। जैसे कि यहाँ देख लीजिए इस प्रकार से क्वेश्चन दे दिया जाता है, ये एग्जाम्पल है, पूछा नहीं गया है। नंबर सीरीज से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, जैसे 67 दे दिया, 85 दे दिया गया, 37 दे दिया, 56 दे दिया और उसके बाद संख्या को यहाँ लुप्त कर दिया, उसके बाद 24 दिया और उसके बाद 67 दे दिया। यहाँ पर बोलेगा अगला नंबर कौन सा आएगा, तो इस प्रकार से क्वेश्चन आपका पूछा जा रहा है, प्रैक्टिस कर लीजिएगा आप सभी। उसके बाद देखिए पाई कौन सी संख्या है, ये शायद प्रथम शिफ्ट में आपको पूछा गया था 6 जून को, तो ये अब परिमेय संख्या है, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो बेसिक बेसिक क्वेश्चन पूछा जाए, अगर क्वेश्चन का लेवल देखिएगा तो बिल्कुल ठीक ठाक है। अगर अच्छा खासा अगर तैयारी किए हुए हैं तो अच्छा खासा स्कोर कर लीजिएगा। ये बिल्कुल टेंथ लेवल का क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ध्यान रखिएगा। अगर ट्वेल्थ का अगर बेहतर तरीके से तैयारी किए होंगे, ट्वेल्थ का एग्जाम दिए होंगे तो अच्छा खासा स्कोर कर लीजिएगा, आराम से सरकारी कॉलेज मिल जाएगा आप सभी को। उसके बाद देख लीजिए रानी झांसी मरीन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है, तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में, ध्यान रखिएगा। अगर यही क्वेश्चन आपसे इसे पूछ लिया जाए कि मानस ये कहाँ पे है, तो ये असम में आपका। मानस कहाँ पे, असम में है। काजीरंगा भी असम में ही है आपका। जो है कि वाल्मीकि वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पे है, तो वो आपका बिहार में है। शायद प्रथम शिफ्ट में क्वेश्चन ये पूछ लिया गया था। यहाँ देखिए वाल्मीकि वन्यजीव अभ्यारण्य से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया है जो कि पश्चिमी चंपारण में है, याद रखिएगा आप सभी। रेखीय समीकरण से क्वेश्चन भी पूछा जा रहा है आपके पेपर में, तो देख लीजिएगा रेखीय समीकरण को आप सभी। यहाँ से एक याद रखिएगा गिर राष्ट्रीय उद्यान के बारे में कि गिर कहाँ पे है, तो ये आपका गुजरात में है, याद रहेगा आप सभी को। गिर कहाँ पे, गुजरात में। सुंदरबन कहाँ पे है आपका, तो वो आपका पश्चिम बंगाल में है। बेतला कहाँ है, झारखंड में है बेतला।
जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? उत्तराखंड में है। उसके बाद देख लीजिए, उसके बाद देखिए क्वेश्चन जो पूछा गया था 22, 40, 23 और 25 में अब विभाज्य संख्या कौन सा है? तो 23 इसमें अविभाज्य संख्या होगा, 23 विभाजित नहीं होता है। बाकी बात 22, 40, 25 आप विभाजित कर सकते हैं। उसके उसके बाद देखिए जो क्वेश्चन था साइन फाइव बटा फोर का मान ज्ञात करना था, इसी प्रकार से कुछ क्वेश्चन पूछा गया था, कंफर्म नहीं है तो देख लीजिए, अगर आपको पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि यही क्वेश्चन पूछा गया था। किस रस का अस्थायी भाव है, पूरा क्वेश्चन नहीं मिला है, ध्यान रखिएगा, पर रस से क्वेश्चन पूछा गया है, इसके भाव से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया। हालांकि अलंकार और रस का थोड़ा ज़्यादा वेटेज है और अलंकार का आपसे भी क्लास भी दे दिए थे तो देख लीजिएगा आपसे भी क्लास को। माध्य, माध्यक और बहुलक से आपका क्वेश्चन पूछा जा रहा है, दो दो क्वेश्चन, तीन तीन क्वेश्चन इस प्रकार से पूछ लिया जा रहा है। मानवाधिकार दिवस कब लागू हुआ था? तो ये 10 दिसंबर 1948 को लागू हुआ था। तो ये प्रथम शिफ्ट में आपको क्वेश्चन पूछ लिया गया है, 10 दिसंबर 1948 को लागू हुआ था। यहाँ से अगर क्वेश्चन अगले शिफ्ट में पूछ लिया जाए कि मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है, तो 10 दिसंबर को मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है, ध्यान रखिएगा आप सभी। उसके बाद देखिए कुछ बच्चे के द्वारा जो है कि ये क्वेश्चन भेजा गया था, यहाँ थोड़ा सा देख लीजिए, यहाँ से कंफर्म हो जाइएगा। देखिए माध्य से क्वेश्चन पूछा गया है, माध्य माध्यक बहुलक से पाई का मान से क्वेश्चन पूछा गया था। उसके बाद देखिए यानी कि आपका जो है कि त्रिकोणमिति से क्वेश्चन आपका पूछा जा रहा है। उसके बाद देखिए ज्योमेट्री से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, कोस ए साइन से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया है, कंफर्म नहीं है। यहाँ पे देखिएगा टू एक्स माइनस वाई बराबर फोर एक्स, इस प्रकार से कुछ क्वेश्चन पूछा गया। यानी कि देखिएगा तो बेसिक क्वेश्चन यानी समीकरण हो गया, द्विघात समीकरण हो गया, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। यहाँ पर देखिएगा प्रतिकूल में कौन सा समास है, इस प्रकार से पूछा गया है। किस रस का अस्थायी भाव है, पर क्या है कंफर्म नहीं हो पा रहे हैं। यहाँ पर देखिए माध्य माध्यक बहुलक से फिर से क्वेश्चन यहाँ पूछ लिया गया है। यहाँ पर देखिए टेन कॉस, यहाँ देखिए यहाँ पर भी क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ पर क्षेत्रफल का मान ज्ञात करने के लिए पूछा गया है, वर्ग दिया हुआ है। उसके बाद देखिए यहाँ पर कंफर्म नहीं हो पा रहे। यहाँ पर देखिए x square A x plus B इसका मान ज्ञात करने के लिए दिया हुआ है। तो ये बेसिक क्वेश्चन है। यहाँ पर देख लीजिएगा कुछ आपको फार्मूला दिया हुआ है, इससे भी संबंधित क्वेश्चन आपका पूछा गया है। ये मैथमेटिक्स का है, तो आप भी देख लीजिए बेसिक बेसिक क्वेश्चन पूछा जा रहा है। अब देखिए थोड़ा सा क्वेश्चन आपको करवा देते हैं। देखिए चिपको आंदोलन का नेता कौन था? सुंदरलाल बहुगुणा था, जो कि 1972 में शुरू किया गया था, उत्तराखंड राज्य से शुरू किया गया था। तो ये सेलेक्टेड क्वेश्चन है जो आपको कवर करवा देते हैं। अलंकार से क्वेश्चन ज्यादातर पूछा जा रहा है, तो इसको देख लीजिएगा, आपसे क्वेश्चन कवर करवा दिए हैं। राज्यसभा सदस्य का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो राज्यसभा का छह वर्ष होता है, राज्यसभा का छह वर्ष। लोकसभा का पूछा जाए लोकसभा का पाँच वर्ष का होता है, ध्यान रखिएगा। राज्यसभा से अगर कोई प्रधानमंत्री बनता है तो इसके लिए उम्र जो होना चाहिए वो तीस वर्ष, और लोकसभा से अगर कोई भी प्रधानमंत्री बनता है तो इसके लिए उम्र पैंतीस सॉरी पच्चीस वर्ष होना चाहिए। अगर राष्ट्रपति बनना है, राज्यपाल बनना है या उपराष्ट्रपति बनना है तो उसके लिए उम्र मिनिमम जो है पैंतीस वर्ष रखा गया, कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। तो इतना सा फैक्ट जरूर याद रख लीजिएगा। व्याकरण से संबंधित आपका क्वेश्चन पूछा जा रहा है, जैसे संधि विच्छेद हो गया, पर्यायवाची हो गया, वाक अशुद्धि, वाक्य शुद्ध हो गया, आपका जो है कि मुहावरा से क्वेश्चन पूछ लिया जा रहा है। तो संधि विच्छेद से थोड़ा सा क्वेश्चन देख लीजिए आप सभी। अगर आपसे इसे पूछ लिया जाए कि अंधेरे का दीपक का क्या अर्थ होता है, तो इसका आशा का स्रोत होता है। ये आपका मुहावरा से संबंधित क्वेश्चन है, आशा का स्रोत होता है। गिरीश का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा, तो गिरिधन इस बराबर होता है गिरीश, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला है निरोग का संधि विच्छेद क्या है, तो निविसर्ग धन रोग होगा, ध्यान रखिएगा। जो सिलेक्टेड क्वेश्चन बन सकते हैं, जो ट्रेंडिंग है उसी टॉपिक का क्वेश्चन आपको कवर करवाया जा रहा है, ताकि कुछ क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल जाए और आइडिया भी लग जाए। उसके बाद देखिए अगला दिग्विजय का संधि विच्छेद, तो यहाँ पर देखिएगा दामा ए का प्रयोग करेंगे, उसके बाद आधा को का यहाँ प्रयोग होगा, ध्यान रखिएगा आप सभी। धन क्या हो जाएगा, विजय हो जाएगा। तो यह चीज पे गौर कीजिएगा आप सभी। सप्तऋषि में कौन सा संधि विच्छेद है, तो यहाँ पर देखिएगा सप्तऋषि का जो संधि विच्छेद होगा सप्त धन ऋषि होगा। उसके बाद देखिए पर्यायवाची से आपका क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो पर्यायवाची को देख लीजिएगा, जैसे कि आपका पानी का हो गया, आकाश का हो गया, पताल का हो गया, कमल का हो गया, ये सभी से क्वेश्चन आप थोड़ा सा देख लीजिएगा तो अच्छा खासा स्कोर कर पाइएगा आप सभी। समास से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। उसके बाद देख लीजिए शुद्ध अशुद्ध वाक्य से क्वेश्चन आपका पूछा जा रहा है, तो थोड़ा सा देख लीजिएगा। उसके बाद थोड़ा सा मुहावरा का क्वेश्चन देख लीजिए। कमर सीधा करना का अर्थ क्या होता है, आराम करना होता है इसका अर्थ, कमर सीधा करना का अर्थ। कमर कसना का अर्थ क्या होता है, तैयार हो जाना। तोते की तरह आंख फेरना का अर्थ क्या होता है, पुराने संबंध को एकदम भूल जाना, ध्यान रखिएगा। तोते की तरह आंख फेरना का अर्थ क्या होता है, पुराने संबंध को एकदम भूल जाना। गजानन में कौन सा समास है, तो देखिए समास से क्वेश्चन थोड़ा सा देख लीजिए। इसमें बहुव्रीहि समास है। बहुव्रीहि समास में क्या होता है, ना तो इसका अंतिम और ना ही प्रथम पद प्रधान होता है, किसी ये तीसरे पद को प्रदर्शित करता है। जैसे दशानंद, जिसका दस आनंद है, अर्थात क्या होता है, रावण। उसी प्रकार से गजानन, ध्यान रखिएगा आप सभी, गजानंद का क्या है, इसका अर्थ क्या होता है, आपका गणेश होगा। उसी प्रकार से देख लीजिएगा युद्ध भूमि में कौन सा समास है, तो इसमें तत्पुरुष समास होता है, ध्यान रखिएगा। युद्ध भूमि में इसमें क्या है, अंतिम पद प्रधान होता है तत्पुरुष समास में। तो यहाँ पर देखिएगा युद्ध करने के लिए जो जाते हैं तो वहां क्या आपको नजर आता है, युद्ध नजर आता है कि भूमि नजर आता है, तो भूमि नजर आता है, यानी कि इसका अंतिम पद कौन प्रधान है, भूमि है, तो तत्पुरुष समास होगा। अगर यही प्रथम पद प्रधान रहता तो अव्ययी भाव समास होता है। क्लियर है। यहाँ पे देखिए प्रतिमान में कौन सा समास है, तो यहाँ अव्ययी भाव समास हो जाएगा। यहाँ पे देखिएगा अब यही बहुत समास में आपको क्या बताए, इसमें उपसर्ग देखने के लिए मिल जाएगा और प्रति जो है ये क्या है आपका उपसर्ग शब्द है, तो ध्यान रखिएगा आप सभी। और इसका प्रथम पद प्रधान होता है। माध्य बहुलक से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। उसके बाद देख लीजिए भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर है, तो ये जो है आपका सतलज नदी पर है, ध्यान रखिएगा आप सभी, याद रहेगा आप सभी को किस नदी पर है, सतलज नदी पर। अगर आपसे इसे पूछ लिया जाए कि भारत का सबसे बड़ा बांध कौन सा है, तो हीराकुंड बांध है, जो कि कहाँ पे है, महानदी पर उड़ीसा में है। उसके बाद देखिए मुक्ति मोर्चा मंच की स्थापना किसके द्वारा किया गया था, डॉक्टर बी आर अंबेडकर के द्वारा किया गया था। कल देखिएगा 5 जून को क्वेश्चन पूछा गया था डॉक्टर बी आर अंबेडकर से संबंधित कि संविधान का आत्मा किसे कहा गया था, तो अनुच्छेद 32 को कहा गया था, तो याद रखिएगा, हो सकता है अगले शिफ्ट में पूछ लिया जाए। मुक्ति मोर्चा मंच की स्थापना किसके द्वारा किया गया था, डॉक्टर बी आर अंबेडकर के द्वारा। साइनोबैक्टीरिया एवं पारितंत्र में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है, क्यों करता है, तो ध्यान रखिएगा वायुमंडलीय नाइट्रोजन की स्थिरीकरण करता है, इसी कारण से जो है कि पारितंत्र में ये महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है, तो ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला है गिर वन्यजीव अभ्यारण्य, ये कहाँ पे है, गुजरात में है, जैसे कि अभी बताए थे आपको। चिमनी से धुआं किस सिद्धांत से बाहर निकलता है, तो संवहन सिद्धांत से बाहर निकलता है चिमनी से धुआं। सोना में क्या मिलाया जाता है, तो तांबा और चांदी मिलाया जाता है। अगर फ्रेंड यही पूछ लिया जाए आप सभी से कि लोहा जो गर्म होता है वो किस विधि से गर्म होता है, तो वो चालन विधि से गर्म होता है, ध्यान रखिएगा आप सभी, याद रहेगा आप सभी को। अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि दूध जो गर्म होता है या पानी जो गर्म होता है वो किस विधि से होता है, तो वो भी आपका जो है कि संवहन विधि से ही गर्म होता है। आगे देखिएगा बायोलॉजी से क्वेश्चन है, मानव शरीर में पित्त रस का क्या कार्य है, तो वसा पाचन के लिए वाष्पीकरण एवं वसा में विलयन होने वाले विटामिन का अवशोषण करना इसका मुख्य कार्य है। उसके बाद देखिए एक पारितंत्र में अपघटक कौन होता है, तो पर्यावरण से संबंधित क्वेश्चन भी पूछा जा रहा है, तो ध्यान रखिएगा कवक और जीवाणु जो होता है ये अपघटक होता है, यानी कि सबसे अंतिम का होता है, जो मर जाता है तो उसको क्या करता है, खा पी के ये खत्म कर देता है। प्रथम उपभोक्ता में क्या आता है, तो प्रथम उपभोक्ता आता है जैसे कि हिरन जो शाकाहारी चीज है वो प्रथम हो जाएगा। और उसके बाद द्वितीय उपभोक्ता में कौन आता है, शेर आ जाता है, जैसे कि अगर हिरन को शेर खा गया तो वो द्वितीय उपभोक्ता आ जाता है। अगर शेर मर गया तो उसको कौन खाएगा, चील खाएगा, कौवा खाएगा, तो वो तृतीय उपभोक्ता हो जाएगा। अब घटक में आ जाएगा कवक और जीवाणु आ जाएगा। उत्पादक में क्या आ जाएगा, पौधा उत्पादक में आएगा। मानव क्या है, तो मानव सर्वाहारी है, वो मांस भी खाता है और हरा सब्जी भी खाता है। आगे देख लीजिए जीवों की द्विनाम पद्धति दो घटक कौन है, तो वंश नाम और जाति विशेषण, ये द्विनाम पद्धति ये जीवों का है, ध्यान रखिएगा। अगला है किसमें केंद्रिका झिल्ली नहीं होती है, तो मोनेरा में केंद्रिका झिल्ली नहीं होती है। हालांकि केंद्रिका से संबंधित कल भी क्वेश्चन पूछा गया था, केंद्रिका से नहीं आपका जो है कि कोशिका झिल्ली से क्वेश्चन पूछा गया था कल।
कोशिका से संबंधित दोनों शिफ्ट में क्वेश्चन पूछ लिया गया था। नीति निर्देशक तत्व का उल्लेख संविधान के किस भाग में है? तो ये भाग चार में है, ध्यान रखिएगा। भाग चार में क्या है? नीति निर्देशक तत्व है। अनुच्छेद की अगर बात किया जाए तो ये अनुच्छेद जो है कि ये आपका 36 से लेके इक्यावन तक है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगर ये पूछा जाए कि ये किस देश के संविधान से लिया गया था तो ध्यान रखिएगा आप सभी, नीति निर्देशक तत्व को लिया गया है आयरलैंड देश के संविधान से। याद रहेगा आप सभी को, आयरलैंड देश के संविधान से। अगर यही क्वेश्चन पूछ लिया जाए फ्रेंड कि 12 से लेके 35 में क्या है, तो मौलिक अधिकार है जो कि यूएसए देश के संविधान से लिया गया है। अगर इक्यावन को की अगर बात किया जाए कि इक्यावन को में है तो ये इसमें आपका क्या है, मौलिक कर्तव्य है जो कि रूस देश के संविधान से लिया गया है। ये संविधान के भाग चार को में है, क्या, मौलिक कर्तव्य, और मौलिक अधिकार संविधान के भाग तीन में है, ध्यान रखिएगा। कीवी चिड़िया कहाँ की पक्षी है? तो न्यूजीलैंड की पक्षी है। मानव शरीर में कौन सी ग्रंथि वृद्धि हार्मोन का उत्पादन करती है? तो पिट्यूटरी ग्रंथि करती है फ्रेंड। भारत पर आक्रमण करने वाला पहला मुसलमान मोहम्मद बिन कासिम था। भारत की बुलबुल किसे कहा जाता है? तो सरोजिनी नायडू को भारत की बुलबुल कहा जाता है। भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव कराने का जिम्मा जो होता है वो किसको होता है? तो पार्लियामेंट को होता है। ये अनुच्छेद छियासठ के तहत राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है। अगला है, भारतीय संविधान के अनुसार संघ का कार्यकारी अध्यक्ष कौन होता है? तो राष्ट्रपति होता है, और राष्ट्रपति देश का प्रथम नागरिक भी होता है। भारत के प्रथम गवर्नर जनरल तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक, ध्यान रखिएगा लॉर्ड विलियम बेंटिंक भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था। अगर अंतिम पूछ लिया जाए तो कौन था? अंतिम लॉर्ड केनिंग था, और भारत का वो प्रथम वाइसराय भी बना था। और अंतिम वाइसराय लॉर्ड माउंटबेटन, और स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन। अगर ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि स्वतंत्र भारत का प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन था, तो सी राजगोपालाचारी था। अगला है, भारत सरकार सबसे ज्यादा राजस्व एकत्रित जो करती है वो किससे? तो सीमा शुल्क से, ध्यान रखिएगा आप सभी, सबसे ज्यादा राजस्व एकत्रित करती है सीमा शुल्क से भारत सरकार, याद रहेगा। अगला है, बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो देखिए बेरी बेरी रोग जो है ये विटामिन बी वन की कमी के कारण होता है। अगर आपसे से पूछ लिया जाए कि विटामिन ए की कमी से क्या होता है, तो रतौंधी रोग होता है। इसका रासायनिक नाम क्या है? रेटिनॉल है। और विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या है? थायामीन है, ध्यान रखिएगा। अगर आपसे से पूछ लिया जाए कि विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है, तो एस्कॉर्बिक एसिड है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला है खाने का सोडा, तो इसका रासायनिक नाम है सोडियम बाइकार्बोनेट और सूत्र है N O H C O three. परमाणु के नाभिक में होता है तो इसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है, ध्यान रखिएगा आप सभी, याद रहेगा आप सभी को। थोड़ा सा बिहार से संबंधित क्वेश्चन देख लेते हैं, क्योंकि कल भी क्वेश्चन पूछ लिया गया है और आज भी क्वेश्चन बिहार से पूछा गया है। तो थोड़ा सा आप सभी यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, भारतीय नृत्य कला मंदिर कहाँ पे है? पटना में है। अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन सेंटर कहाँ पे है? राजगीर नालंदा में है। बिहार संगीत नाटक अकादमी कहाँ पे है? पटना में है। कहाँ पे है? पटना में। मिथिला चित्रकला संस्थान कहाँ है? मधुबनी में है। और बिहार का सबसे फेमस चित्रकला है मधुबनी का, मिथिला वाला। उसके बाद देखिए बिहार ललित कला अकादमी कहाँ पे है? तो ये पटना में है। तो ये कुछ क्वेश्चन था जो आपको कवर करवाएं और वो जो आगे जो कुछ क्वेश्चन था जो बच्चे के द्वारा भेजा गया था वो आपको दिखाएं कि क्या क्वेश्चन पूछा जा रहा है, किस टाइप से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो हमें उम्मीद है कि आप सभी बेहतर तरीके से सारा चीज़ को समझ गए होंगे और उसी चीज़ को प्रॉपर आप सभी फॉलो करेंगे। जैसे कि जो आपको सुबह बताए हैं कि एलसीएम एचसीएफ हो गया, नंबर सिस्टम हो गया आपका, द्विघात समीकरण हो गया आपका, उसके बाद जो है कि अलजेब्रा हो गया आपका। तो ये थोड़ा सा आपसे ज़्यादा इस पर फोकस कर लीजिएगा। हिंदी में आपको क्या करना है, तो हिंदी में ज़्यादातर अलंकार और छंद को देख लेना है। उसके बाद पर्यायवाची शब्द को पढ़ना है। उसके बाद क्या पढ़ना है आप सभी को, मुहावरा हो गया और लोकोक्ति हो गया, और शुद्ध और अशुद्ध वाक्य और समास को पढ़ लीजिएगा। संज्ञा सर्वनाम से क्वेश्चन तो नहीं देखने के लिए मिल रहा है, पर इसका वेटेज थोड़ा सा ज़्यादा है। वर्तनी शुद्धि को थोड़ा देख लीजिएगा आप सभी हिंदी में। इंग्लिश में देखिएगा तो टेंस हो गया, उसके बाद जो है कि आपका एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, नरेशन से क्वेश्चन आ रहा है आपका। उसके बाद देखिए वर्ड करेक्ट से भी क्वेश्चन आपका पूछा जा रहा है इंग्लिश में, तो देख लीजिएगा आप सभी। रीजनिंग के बारे में बता दिए, दो सब्जेक्ट पे ज़्यादा फोकस कर लीजिएगा, कोडिंग डिकोडिंग हो गया आपका, नंबर सीरीज हो गया, और उसके बाद जो है कि आपका सीटिंग एग्रीमेंट हो गया। ये क्वेश्चन आपका पेपर में पूछा जा रहा है। तो चलिए मिलते हैं, जय हिंद, वंदे मातरम। ध्यान रखिएगा, पढ़ाई करते रहिएगा आप सभी। फिर आज की इस वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिएगा आप सभी, और इससे रिलेटेड जो भी है अभी इंपॉर्टेंट क्लासेस आपको मिलते जाएगा, तो आप सभी देख लीजिएगा।